हेलो फ्रेंट्स नमस्कार जी कैसे हैं आप सुथ आई होप के अच्छे होंगे फ्रेंट्स आज मैं आपको अपनी खुबसुदत एक जोरा की प्लांट से मिलवारी हूँ यह इक जोरा का जो क्यों प्लांट मेरा इसको बहुत ही छोटा लाई थी फ्रेंट्स और अभी मैंने इनकी पिंचिंग कर गरके काफी सारी से ब्रांचोई निकाल दी हैं इस प्लांट में और अब बहुत सारी समें बट सारी हैं और कि लावरिंग होरी है फ्रेंट सी दिखोग, कुब सूरत सा कि यस फायद़। चांट में प्लांट में ज्याधा होती हैं तो फ्रेंटल में ब्लांट में बाल दोchat किμैप प्लांट bra giving तो इस तरीके से देखे अभी फूल खिलने पर हैं क्योंकि बहुत सारी बंचरे जैसी हैं जो अभी खिली नहीं है फ्रेंट ये देखे 3 भी इस तरीके से ुए एक-एक ब्रांच में friends इस तरीके से pinching करी थी मैंने यहां से मैं आपको दिखाती हूँ यह देखिए तो इस तरीके से इसमें flowering हो रही है तो जब भी flowering होने होने लगए न उससे पहले ही या फ्रेंट्स आपको इसकी बिंचिंग करनी होती है इस प्लांड की पिंचिंग करने से जहां होता है फ्रेंट्स के जो इसमें ब campaigning पर एक्सरा त कि दिखी एदर काफी सारी फ्रटücken यह चोटी चोटी मैं देखिए मैंने अभी कुछ पहले इनकी पिंचींग करी थी यह देखिए नीचे से अ हया है घो बड़ा अच्छह लिग रहा है इसका कलर देख के मुझे बड़ा पेरा है रड कलर तो कॉमन है और ये पिंच रेकर के सौरी जो पिंग कलर है यह बहुत लग भाग पिंग बीढ़ नहीं कह सकते हैंसे को लगभाग पीछ कग्डय का कई दूलाइन खुर्ण कर लान्ठ लाए है इसे अच्छा प्लान्ट यह बहुत अच्छा नहीं होती है को अंब धार घर को है ne मैं इस प्लांट में ज्यादा मैंने कोई देख भाल नहीं करिए बस इसको एक पॉट में लगा रखा है और बस अपने आप ही चल रहा है कोई खास केर की जुरूत नहीं होती तो जिन भी भाई बेनों को फ्लॉवरिंग पसंद है वो यह हाड़ी प्लांट लेके आए अपने ह इसकी हाँ पर हे बहुत ही हाड़ी प्लांट है फ्लॉवर तो मुझी तो बहुत ही पसंद है अगर आपको एक जोरा पसंद है तो प्रेंट को प्लांट कटिंग से बहुत इजली लग जाता है अब पर ट्राइब करैं आप लोग भी तो अगर आपको मेरें खुबसुरत खुबसुरत प्लांट्स और इसकी फ्लावरिंग अच्छी लगी हो तो प्लीज फ्रेंड्स लाइक शेयर जरू किजिएगा फिर मिलती हूं आपसे किसी अच्छी से जैनकारी के साथ तब तक के लिए बाइ फ्रेंड्स